हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point Mohammad Yusuf Ali के संग। जैसा कि सर्वविदित है, 2 मई 2021 दिन रविवार को मतगणना का कार्य संपन्न किया जाएगा, जिसमें ग्राम पंचायत सदस्य, ग्राम पंचायत प्रधान और क्षेत्र पंचायत सदस्य निर्वाचन और फोर्थ जिला पंचायत सदस्य के लिए मतगणना का कार्य किया जाएगा। तो आज हम चर्चा करेंगे प्रपत्र 43 से प्रपत्र 56 किस प्रकार भरा जाएंगे, किस प्रकार भरे जाएंगे और उनका कहाँ उपयोग किया जाएगा, किस प्रकार उनका उपयोग किया जाएगा। आज हम पूरी डिटेल इसमें बताने की कोशिश करेंगे। अपेक्षा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आएगी। पसंद आने पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे YouTube चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो के शीर्षक की तरफ। मतगणना, मतगणना में प्रपत्र कैसे भरें। तो सबसे पहले हमें उस पर बैठा दिया जाएगा टेबल पर, वहाँ मतपेटी दे दी जाएगी और वहाँ पर मतपत्र लेखा भी दे दिया जाएगा, जो हम कलेक्शन सेंटर पर देकर आते हैं। जब हम काउंटिंग कर लेते हैं तो काउंटिंग करने पर हमें मतपत्र लेखा भाग 2 भरना पड़ता है और उसमें यह देखना पड़ता है कि मतपेटिका में पाए गए कुल मतपत्रों की संख्या कितनी है। तो यदि मतपत्रों की संख्या मान लीजिए 500 होती है, 500 होती है तो हम यहाँ पर 500 लिख देंगे। और यदि कोई एक या दो या जितने भी कम होते हैं डिफरेंस आता है तो उसको हम डिफरेंस को यहाँ पर मान लीजिए 2 का डिफरेंस आता है तो उस 2 को उल्लेख कर देंगे। और यदि नहीं आता है, यदि नहीं आता है तो हम यहाँ पर कोई उल्लेख नहीं करेंगे क्योंकि हमारा, हमारे मत, मतपत्र पूर्ण है। लेकिन यदि कोई अंतर आता है तो हमें अवश्य ही उसका उल्लेख करना होगा। यहाँ पर स्थान का नाम लिख देंगे, यहाँ पर तारीख लिख देंगे और यहाँ पर गणना पर्यवेक्षक सुपरवाइजर के साइन कर दिए जाएंगे और यहाँ पर स्थान का नाम लिख दिया जाएगा और यहाँ निर्वाचन अधिकारी अपने साइन कर देंगे।
आगे बढ़ते हैं। अब आता है परिशिष्ट फोर आदेश। ये तब भरा जाता है जब मतदान मतगणना अभिकर्ता कम अथवा प्रत्याशी अथवा निर्वाचन अब मतगणना अभिकर निर्वाचन अभिकर्ता कोई कंप्लेंट करता है और कंप्लेंट करने पर तब कोई निर्वाचन अधिकारी इस पर रिएक्शन लेते हैं तो यहाँ पर उसका नाम लिख दिया जाएगा। मैंने श्री श्रीमती कुमार जो भी है नाम ए टू जेड यहाँ ए लिख दिया जाएगा। उम्मीदवार उम्मीदवार कौन से पद पर है उस पद का नाम लिख दिया जाएगा। मान लीजिएगा प्रधान है तो यहाँ पर प्रधान लिख दिया जाएगा और स्थान लिख दिया जाएगा वो कौन से स्थान से है। और यहाँ विकास खंड ब्लॉक का नाम लिख दिया जाएगा। यहाँ उसके जनपद का जिले का नाम लिख दिया जाएगा। अभिकर्ता मतगणना अभिकर्ता की शिकायत दिनांक को सुना और जो किसने शिकायत की है कौन सी तारीख में, मान लीजिए यहाँ दो तारीख है तो यहाँ दो पाँच आ जाएगा। को देखा और सुना। शिकायतकर्ता की शिकायत निम्नलिखित कारणों से निरस्त निरस्त करने योग्य है तो वो इसमें नीचे कारण लिखेगा कि उन्होंने उसकी शिकायत को किन कारणों से निरस्त किया, तो उनको कारणों को यहाँ पर न अंकित करना होगा। और नीचे उक्त खारिज शिकायत खारिज की जाती है और यहाँ निर्वाचन अधिकारी के साइन कर दिए जाएंगे। आगे चलते हैं गणना पर्ची, जो कि गणना पर्ची प्रपत्र 43 के अंतर्गत आता है। ये सामान्य उपनिर्वाचन का नाम यहाँ पर लिख दिया जाएगा और पद स्थान, जिस पद के लिए भी आप ये गणना पर्ची भर रहे हैं उसको आप यहाँ पर अंकित कर देंगे। मान लीजिए सदस्य क्षेत्र पंचायत के लेकर रहे हैं तो सिर्फ यहाँ उसी को यहाँ टिक करेंगे। और ये गणना पर्ची मतपत्रों की प्रविष्टि गणना पर्ची भी कहलाती है। यह प्रत्येक प्रत्याशी के वैध मतपत्रों के बंडलों पर गणना पर्ची लगा दी जाती है। तो ये चारों पदों के जितने भी बंडल बनेंगे उन पर वैध मतों के बंडलों पर ये पर्ची लगा दी जाएगी और यहाँ उसका नाम लिख दिया जाएगा, ग्राम पंचायत का नाम यहाँ पर लिख दिया जाएगा और मतदान स्थल क्रमांक वे नाम, तो जो भी मतदान स्थल है, मतदान स्थल मान लीजिए दो सौ उनचास है तो यहाँ पर दो सौ उनचास आप दो सौ उनचास आप यहाँ पर लिख देंगे। और फिर है मतगणना के प्राप्त मत संख्या, तो ये मतपत्र संख्या कितनी है उसको आप यहाँ पर गणना के लिए मतपत्रों की संख्या कितनी है, मान लीजिए पचास है तो यहाँ पर आप पाँच सौ है तो यहाँ पर आप पाँच सौ लिख देंगे। और मंडलों की संख्या कितनी बनी, तो कितनी बनी, दस बनेगी, क्योंकि एक मंडल के अंतर्गत पचास मतपत्रों को रखा जाता है और एक मंडल बना दिया जाता है। अब नीचे आ जाते हैं, यहाँ क्रम संख्या आ जाती है और यहाँ उम्मीदवार का नाम लिखा जाता है और यहाँ उसके पक्ष में कितने मंडल बने, यहाँ मान लीजिए राम है, यहाँ राम है तो राम के पक्ष में कितने बंडल बने, तो मान लीजिए कितने बने, तीन बंडल बने। तो तीन बंडल बनने का मतलब है कि उसे कितने मिल गए, एक सौ पचास वोट मिल गए। तो ये इस प्रकार से हम इसको भरेंगे। नीचे आ जाते हैं संदिग्ध मतपत्रों की संख्या, तो संदिग्ध मतपत्रों की संख्या कितनी होती है उसको हम यहाँ पर उसको हम यहाँ पर लिख देंगे। और अस्वीकृत मतपत्र कितने हैं उसको हम यहाँ पर लिख देंगे और नीचे हम इस सब का टोटल यहाँ पर लिख देंगे। और गणना पर्यवेक्षक गणना पर्यवेक्षक अपने यहाँ पर साइन करेंगे और निर्वाचन अधिकारी यहाँ पर साइन करेंगे और विकास खंड जनपद यहाँ पर अंकित कर देंगे। आगे चलते हैं। परिशिष्ट सिक्स, प्रपत्र फोर्टी फोर। तो ये प्रपत्र फोर्टी फोर जो होता है ये ग्राम पंचायत सदस्य के लिए भरा जाता है, इसमें इसका डाटा भरा जाता है, इसके उपयोग के लिए किया जाता है। ग्राम पंचायत सदस्य के लिए ये इस प्रपत्र का उपयोग किया जाता है। तो हम यहाँ सर्वप्रथम निर्वाचन का नाम लिख देंगे, क्षेत्र पंचायत का नाम लिख देंगे, जो भी क्षेत्र पंचायत है उसको हम यहाँ पर अंकित कर देंगे और ग्राम पंचायत कौन सा है उसको हम यहाँ पर लिख देंगे। ग्राम पंचायत तो हमें लिखनी होगी। और वार्ड संख्या किस वार्ड से है, किस वार्ड की आप गिनती कर रहे हैं, क्योंकि हर गांव में दस ग्यारह नौ दस ग्यारह पंद्रह सत्रह इस तरह से वार्ड होते हैं। तो आप कौन से वार्ड की काउंटिंग कर रहे हैं उसको आप यहाँ पर मान लीजिए दस की कर रहे हैं तो आप यहाँ पर दस को दस लिख देंगे या दस ग्यारह लिख देंगे, दस बारह लिख देंगे, जो भी आपको वहाँ पर मिलेगा वो उसको यहाँ पर लिख देंगे। और यहाँ मतदान स्थल क्रम संख्या लिख देंगे और मतदान केंद्र संख्या, तो मतदान केंद्र संख्या यहाँ पर लिख देंगे। मतदान केंद्र संख्या जो भी है आपका लेखा जोखा होगा उस उसमें से आप देख करके अंकित कर देंगे। और यहाँ पे क्रम संख्या लिख देंगे जितने भी आपके कैंडिडेट हैं ग्राम पंचायत के, यहाँ उम्मीदवार का नाम लिख देंगे।
और यहाँ पर जितने जो भी यहाँ पर प्रत्याशी यहाँ पर अंकित किए हैं आपने, जितने भी हैं उनके यहाँ पर नाम लिख देंगे सभी के। और यहाँ पर प्रत्येक उम्मीदवार, प्रत्येक प्रत्याशी के चुनाव चिन्ह का नाम यहाँ पर लिख देंगे। और यहाँ पर किस प्रत्याशी को, किस प्रत्याशी को मतदान स्थल संख्या से, मान लीजिए यहाँ मतदान संख्या 104 है, 104 है, तो मतदान संख्या 104 से रामकृष्ण को कितने वोट मिले उसको यहाँ पर लिख देंगे, दो से कितने मिले उसको यहाँ पर लिख देंगे। हो सकता है कि एक सदस्य को दो मतदान स्थल में भी बांट बांट रखा हो, उस प्रकार से हम यहाँ पर लिख देंगे और यहाँ पर उसका हम टोटल करके लिख देंगे। नीचे विधिमान्य मतों की कुल संख्या लिख देंगे, प्रतिक्षेपित खारिज रद्द मतों की संख्या लिख देंगे और डाले गए मतों की कुल संख्या जितनी बचेगी आपकी, कितने डाले गए, मान लीजिए 500 डाले गए, खारिज कितने हो गए उसको यहाँ पर लिख देंगे। और निवेदित मतों की संख्या इसको हम नहीं खोलेंगे जब तक ऊपर से आदेश नहीं आएगा। और निर्वाचित ग्राम पंचायत सदस्य का नाम, तो जो ग्राम निर्वाचित होगा उसका नाम यहाँ पर अंकित कर दिया जाएगा। और गणना पर्यवेक्षक का नाम व हस्ताक्षर यहाँ पर आप लिख देंगे। मतगणना मेज की संख्या जो भी है उस मेज की संख्या को 10 है तो 10 यहाँ पर अंकित कर देंगे और यहाँ निर्वाचन अधिकारी के अपने साइन कर देंगे। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं, अब बात करते हैं ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत प्रधान, प्रधान की। तो यहाँ भी हम इसी प्रकार से करेंगे, क्योंकि ग्राम प्रधान की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम निर्वाचन, उप निर्वाचन लिख देंगे और यहाँ क्षेत्र पंचायत का नाम लिख देंगे, यहाँ गांव का नाम लिख देंगे और यहाँ मतदान स्थल संख्या लिख देंगे, जो भी आपको लिखा जोखा में मिलेगा उसमें लिख देंगे, यहाँ पर वही चीज़ लिख देंगे। और यहाँ पर आप क्रम संख्या लिख देंगे। मान लीजिए आपको एक गांव में, एक गांव में 5 प्रत्याशी हैं या 10 प्रत्याशी हैं तो उनको यहाँ क्रम संख्या 1, 1, 2, 3, 4, 5 जो भी है आपकी क्रम संख्या लिख देंगे। यहाँ उम्मीदवार को नाम लिख देंगे और यहाँ प्रत्येक उम्मीदवार का जो चिन्ह उसको मिला है उसको यहाँ पर अंकित कर देंगे। और यहाँ उम्मीदवार के पक्ष में गए वैध मतों की संख्या, तो यहाँ प्रत्येक उम्मीदवार को कितने मत मिले उसको हम यहाँ पर लिख देंगे। मान लीजिए यहाँ किशन लाल को यहाँ किशन लाल को मिले तीन सौ, तो यहाँ आप तीन सौ लिख देंगे। और यहाँ राम प्यारी को, राम प्यारी को मिले दो सौ, तो यहाँ आप उसको दो सौ लिख देंगे। इस प्रकार से यहाँ पर वैध मतपत्रों को लिख देंगे और जो अवैध होंगे उनको आप नीचे यहाँ पर लिख देंगे, उनको आप यहाँ पर लिखेंगे। और बाकी सब चीज़ वही है, निवेदित मतपत्रों को आप खोलेंगे नहीं, गणना परीक्षा साइन कर देंगे और निर्वाचन अधिकारी के यहाँ पर साइन हो जाएंगे। अब चलते हैं फोर्टी, फोर्टी सिक्स, प्रपत्र फोर्टी सिक्स, तो ग्राम पंचायत प्रधान निर्वाचन, तो वहाँ वार्ड वाइज आ जाता है। और यहाँ पर कितने हमारे मतदान स्थल संख्या है एक गांव में, वहाँ ये पूरा सार आ जाएगा। तो यहाँ पूरे सार का लेखा जोखा आना है, तो यहाँ पर वही क्रम संख्या और यहाँ पर उम्मीदवार के नाम, यहाँ चिन्ह लिख दिया जाएगा। और प्रत्येक कैंडिडेट को, प्रत्येक प्रत्याशी को प्रत्येक मतदान स्थल से कितने वोट मिली, मान लीजिए यहाँ मिली उसे दस, यहाँ मिलेगी उसे सौ और सौ मिली, और यहाँ उसे मिली तीन सौ मिली। तो जितने भी मिली उस प्रकार से हम यहाँ प्रत्येक मतदान स्थल पर उसे कितनी मिली उसका हम टोटल यहाँ पर उसको लिख देंगे। मान लीजिए उसको टोटल ए को यहाँ ए को मिली कितनी, तीन सौ मिली, बी को मिली दो सौ। तो इस प्रकार से हम यहाँ हम मतदान स्थल अकॉर्डिंग यहाँ पर लिखा जाएगा लेखा जोखा, और उसको हम आगे फिर नीचे वही चीज़ लिखी जाएगी जो हम पहले बता चुके हैं। आगे चलते हैं। अब बात आती है क्षेत्र पंचायत परिशिष्ट नौ प्रपत्र फोर्टी सेवन क्षेत्र पंचायत के लिए। तो क्षेत्र पंचायत के लिए भी दो प्रपत्र भरे जाएंगे, फोर्टी सेवन प्रपत्र फोर्टी सेवन और प्रपत्र फोर्टी एट। तो इसमें क्या करते हैं, ऊपर सभी चीज़ वही रहेंगी जैसे हम बता चुके हैं। तो यहाँ आ जाते हैं, यहाँ क्रम संख्या, उम्मीदवार का नाम, चुनाव चिन्ह, प्रति उम्मीदवार का प्रति चिन्ह और उम्मीदवार के पक्ष में दिए गए विधि मान्यों की विधि मान्य मतों की संख्या। तो यहाँ मान लीजिए ए को मिली कितनी मिली, सौ मिली, तो उसको यहाँ पर हम लिख देंगे। बी को कितनी मिली, पचास, सी को मिली डेढ़ सौ, तो उसको हम यहाँ पर ऐसे ही अंकित करते चले जाएंगे। और यहाँ पर हम उम्मीदवार के पक्ष में कितने मत मिले उसको हम यहाँ पर लिखते चले जाएंगे। तो इस प्रकार से वही चीज़ है नीचे मतगणना का स्थान, यहाँ मतगणना का स्थान लिख दिया जाएगा जहाँ पर मतगणना की जा रही है, और गणना पर्यवेक्षक का नाम व हस्ताक्षर, मतगणना मेज संख्या यहाँ पर लिख दी जाएगी, जो भी आपकी मेज संख्या होगी, और तारीख यहाँ पर लिख दी जाएगी। यहाँ निर्वाचन अधिकारी के साइन कर दिए जाएंगे। आगे चलते हैं प्रपत्र 48, तो यहाँ पर वो अलग-अलग था कैंडिडेट वाइज, और यहाँ पर क्योंकि क्षेत्र कुछ ये बड़ा हो जाता है छः गांव से, तो यहाँ पर आ जाती है मतदेय स्थल संख्या, प्रति मतदेय स्थल संख्या से प्रति कैंडिडेट को कितनी मतपत्र मिले या वोट मिले। मान लीजिए यहाँ हम क्रम संख्या लिख देंगे, यहाँ उम्मीदवारों का नाम लिख देंगे, और यहाँ ए बी और सी, ए बी सी, यहाँ ए को कितनी मतदान मध्य स्थल संख्या तीन से कितनी मिली, मान लीजिए दस मिली तो उसको दस लिख देंगे, यहाँ पचास मिली तो पचास लिख देंगे, यहाँ दो मिली तो दो लिख देंगे, यहाँ जीरो मिली तो जीरो लिख देंगे, और यहाँ आठ मिली तो आठ लिख देंगे, और उनका यहाँ पर हम कुल टोटल लिख देंगे। इस प्रकार से क्षेत्र पंचायत का पूरा सार निकल के आ जाएगा और ये क्लियर हो जाएगा क्षेत्र पंचायत प्रपत्र 48 में कि प्रति कैंडिडेट को कुल कितनी वोट मिली, वो हमें प्रपत्र 48 के अकॉर्डिंग मालूम चलेगा। <clears throat> बाकी चीज़ वही है, आगे चलते हैं। प्रपत्र 49, तो प्रपत्र 49 आ जाता है आपका जिला पंचायत सदस्य सदस्य के लिए, और इसमें उन्हीं को उन्हीं के मतों का विवरण हमें अंकित करना होता है। तो यहाँ पे ये तीन हैं, तो सबसे पहले देख लीजिए, ये चीज़ तो सब ऊपर ऐसी रहेगी। अब आ जाती है नीचे, यहाँ मतदान क्रम संख्या आ जाती है, या उम्मीदवार के नाम आ जाएंगे, यहाँ चुनाव चिन्ह आ जाएगा, और उम्मीदवार के पक्ष में दिए गए विधि मतों की संख्या तो यहाँ टेबल के अनुसार आ जाएगी। जो आपकी पेटी खुलेगी तो पेटी के हिसाब से, मत पेटी के हिसाब से आप यहाँ पर उनको लिख देंगे, वहाँ ए बी सी डी। तो जो भी आपके candidate A B C D होंगे उनको यहाँ पर आप लिखेंगे, चिन्ह लिखेंगे, और उनके प्रति उम्मीदवार को कितने उनके पक्ष में वोट मिले या मत मिले उनकी संख्या को यहाँ पर अंकित कर देंगे। आगे चलते हैं अब।
अब चला, अब आता है प्रपत्र फोर फिफ्टी परिशिष्ट बारह, जिला पंचायत सदस्य निर्वाचन। इसमें हम वो हमारा अलग अलग था, अब इसमें आ जाता है हमारा मतदान स्थल संख्या। तो हम यहाँ पर हम क्रम संख्या लिखेंगे, उम्मीदवारों के नाम यहाँ पर लिख देंगे और यहाँ पर हम यहाँ पर हम विभिन्न मत स्थलों में उम्मीदवारों के पक्ष में दिए गए विधि मान्य मतों की संख्या मतदान स्थलवार लिख देंगे। तो यहाँ हम स्थलवार लिखेंगे, उनको प्रति उम्मीदवार को कितने मत पड़े स्थलवार। मान लीजिए यहाँ ए है, ए को एक मत, मतदान स्थल संख्या तीन से मिले तीन वोट और चार से मिले मतदान स्थल संख्या चार से मिले यहाँ पर सौ वोट और मतदान संख्या पर यहाँ से जीरो मिले और यहाँ पर इसे मिले कितने मतदान संख्या छः से से मिले इसको छः वोट और यहाँ सात से मिले इसे तीन सौ वोट और यहाँ इसे इस प्रकार से यहाँ से दो वोट मिले, यहाँ इसे चार मिले, यहाँ छः मिले, यहाँ सात मिले, यहाँ आठ मिले, मान लेते हैं। और उनका फिर हम यहाँ टोटल प्रति एक का एक कैंडिडेट की बात कर रहे हैं, एक कैंडिडेट के हम यहाँ पर इसका टोटल कर लेंगे। जो भी हमारा यहाँ हज़ार पाँच सौ, दो सौ, तीन सौ आएगा उसको हम यहाँ पर अंकित कर देंगे। तो इसी प्रकार से हम जितने भी उम्मीदवार हैं उसको हम यहाँ पर उसका बायोडाटा स्थलवार लिख देंगे। और यहाँ पे आ जाएगा विधिमान्य मतों की संख्या। यहाँ पर विधिमान्य मतों की संख्या प्रतिक्षेपित खारिज की यहाँ पर लिख देंगे। मतगणना का स्थान यहाँ पर लिख देंगे, कहाँ पर किया जा, मतगणना कहाँ पर की जा रही है उसको हम यहाँ पर लिख देंगे। और डाले गए मतों की संख्या कितने डाले गए उसको हम यहाँ पर लिख देंगे। और निवेदित मतपत्रों की संख्या यहाँ पर लिख देंगे। यदि कोई आदेश मिलेगा तो हम लिख देंगे, वरना इसको नील कर देंगे। और यहाँ निर्वाचन अधिकारी का साइन कर दिए जाएंगे। अब आ जाते हैं आपके प्रपत्र 55, 51 जिला पंचायत सदस्य निर्वाचन। तो यहाँ बात करते हैं सामान्य वही चीज़ आ जाएगी। और यहाँ पर बात आ जाती है स्थलवार बात आई थी, अब आ जाती है विकास खंड, क्योंकि इसका क्षेत्र व्यापक होता है। तो अब बात आ जाती है विकास खंड के अनुसार। तो विकास खंड के अनुसार यहाँ क्रम संख्या आ जाती है और यहाँ उम्मीदवार का नाम और यहाँ ए को, ए प्रत्याशी को, क्योंकि जिला पंचायत का है तो ए प्रत्याशी को विकास खंड, विकास खंड तीन से कितने मिले, विकास खंड तीन से मतलब है विकास खंड ब्लॉक, ब्लॉक का नाम लिखा होगा। तो यहाँ ब्लॉक विकास खंड क्या है, मान लिया खरखोदा, खरखोदा से कितने मिले उसको यहाँ लिख दिया जाएगा। और गढ़ मुक्तेश्वर से कितने मिले उसके यहाँ लिख दिया जाएगा। और जो भी है कि प्रत्येक विकास खंड जो भी आप उस जिला पंचायत में आ रहे हैं उसको यहाँ पर लिख दिया जाएगा। और यहाँ पर उसका कुल मिलाकर के जितने भी विकास खंड हैं उनका यहाँ योग कर दिया जाएगा। बाकी चीज़ सभी बाकी वही वही चीज़ है। और जिला निर्वाचन, ये निर्वाचन अधिकारी यहाँ पर उसको नामांकित कर देंगे जिनकी भी वोट ज़्यादा होगी। अब बात आती है, यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। अब आता है परिशिष्ट 14, फिर पत्र 56, निर्वाचन परिणाम पंजिका। तो यहाँ पर हम अब क्या करते हैं, यहाँ जिसका भी परिणाम परिणाम पंजिका हम यहाँ पर तैयार करेंगे और जिसका भी हम तैयार करेंगे, ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत, जिसका भी हम करेंगे उसका हम यहाँ पर उसको टिक कर देंगे, बाकी को काट देंगे। मान लीजिए जिला पंचायत का कर रहे हैं तो यहाँ जिला पंचायत के का, का, ना, का नाम लिख देंगे और यहाँ पर उसका नाम लिख देंगे। पद, वार्ड संख्या किस पद से है उस पद का नाम यहाँ पर लिख देंगे और उस वार्ड का नाम भी लिख देंगे। मान लीजिए जिला पंचायत का जीरो थ्री है तो जीरो थ्री लिख देंगे। और निर्वाचन परिणाम घोषणा का दिनांक व समय, कौन सी तारीख में घोषणा की जा रही है उसको यहाँ पर लिख दिया जाएगा। निर्वाचन उम्मीदवार का नाम व चुनाव चिन्ह उसको यहाँ पर लिख दिया जाएगा। और निर्वाचित उम्मीदवार द्वारा प्राप्त मतों की संख्या, तो जो विजयी हुआ है उसने कितने मत प्राप्त किए हैं उसको यहाँ पर लिख दिया जाएगा। और निर्वाचित उम्मीदवार के हस्ताक्षर, जो भी निर्वाचित हुआ है, जो विजयी हुआ है उसके साइन यहाँ कर दिए जाएंगे। और निर्वाचन अधिकारी, सहायक अधिकारी के तो अधिकारी, निर्वाचन अधिकारी हैं उनके साइन यहाँ पर कर दिए जाएंगे। इस प्रकार से यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। अब आती है बात प्रपत्र 52, तो यहाँ पर ये प्रमाण पत्र दिए जाते हैं। सदस्य ग्राम पंचायत जो भी होगा उसको इस प्रकार से ये भरना पड़ेगा निर्वाचन अधिकारी को। और ये निर्वाचन अधिकारी इस प्रकार से परफॉर्मे को प्रपत्र 52 को भरकर यहाँ, यहाँ अपनी मोहर लगाएगा और उनको विजयी वाले विजयी सदस्य को दे देगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। और इसी प्रकार से ये प्रधान ग्राम पंचायत के लिए है। ये ग्राम पंचायत सदस्य जो भी विजयी होगा उसको यहाँ इसके फिलअप कर दिया जाएगा और फिलअप करके मोहर लगा के उसको ये सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा। ये सदस्य क्षेत्र पंचायत के लिए है। प्रपत्र 54 ये उसे भर करके सर्टिफिकेट के रूप में उसको दे दिया जाएगा। और ये है आते हैं प्रपत्र 55, ये सदस्य जिला पंचायत के लिए है, जो विजयी होगा उसको ये सर्टिफिकेट फिलअप किया जाएगा और निर्वाचन अधिकारी अपने साइन करेंगे, मोहर लगाएंगे और विजयी सदस्य सदस्य को यह सर्टिफिकेट सौंप देंगे। इस प्रकार से यदि हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें।